Hello friends, welcome to Genius GK Stars. Friends, आज के इस वीडियो में हम एल आई सी और ic 38 exam से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में हम कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यदि आपको उनमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता तो आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी पॉलिसी है जो निवेश के साथ साथ बीमा दोनों विकल्प प्रदान करती है? राइट आंसर है option A, unit linked insurance plan. Unit linked insurance plan यह ऐसी पॉलिसी है जो निवेश के साथ साथ बीमा दोनों विकल्प प्रदान करती है और यह बीमा कवर के साथ साथ बॉन्ड, स्टॉक आदि जैसे विभिन्न उपकरणों में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनिट लिंक्ड बीमा योजना के तहत लॉक इन क्या है वर्षों में? राइट आंसर है ऑप्शन डी, पाँच साल। देखिए, यूनिट लिंक्ड बीमा योजना के तहत लॉक इन यह पाँच साल में यूलिप जीवन बीमा योजना है जिसमें बीमाकर्ता द्वारा जोखिम कवर प्रदान करता है और साथ ही पॉलिसी धारक को निवेश विकल्प जिसमें किस्त का हिस्सा निवेश के लिए किया जाता है और किस्त का हिस्सा सुरक्षित जीवन के लिए किया जाता है और यह पॉलिसी धारक करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनी नहीं है? राइट आंसर है option C, SBI life insurance. देखिए, एसबीआई life insurance यह सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंश्योरेंस शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, जीवन बीमा के लिए। देखिए, इंश्योरेंस शब्द का प्रयोग जीवन बीमा के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी बीमा कंपनी भारत की सहायक कंपनी नहीं है? राइट आंसर है option D, IFFCO Tokio general insurance limited. देखिए, IFFCO Tokio general insurance limited यह भारत की सहायक बीमा कंपनी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस अवधि के दौरान स्थगित वार्षिकी का मालिक संपत्ति के निर्माण के लिए भुगतान करता है उसे कहते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन डी बी, वार्षिकी संचय चरण। देखिए, जिस अवधि के दौरान स्थगित वार्षिकी का मालिक संपत्ति के निर्माण के लिए भुगतान करता है उसे वार्षिकी संचय चरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीजीएल का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, सामान्य सामान्य देयता। देखिए सीजीएल इसका फुल फॉर्म है सामान्य सामान्य देयता। यह एक प्रकार का बीमा पॉलिसी है जो व्यवसाय को शारीरिक चोट और व्यक्तिगत चोट किसी भी संपत्ति के नुकसान के लिए कवरेज प्रदान करती है जो व्यवसाय के परिसर के तहत व्यवसाय संचालन के कारण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सर्वेक्षण जो एक बीमा योग्य संपत्ति का निर्धारण करने के लिए आयोजित किया जाता है उसे कहते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन सी, मूल्यांकन। देखिए एक सर्वेक्षण जो एक बीमा योग्य संपत्ति का निर्धारण करने के लिए आयोजित किया जाता है उसे मूल्यांकन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई व्यक्ति किसी चीज को दूसरे के भरोसे रखता है उसे क्या कहते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन बी, प्रत्ययी। देखिए जब कोई व्यक्ति किसी चीज़ को दूसरे के भरोसे रखता है तो उसे प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय वह व्यक्ति होता है जो कुछ अन्य पक्षों के साथ विश्वास का कानूनी या नैतिक संबंध रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति जो केवल एक बीमा कंपनी का प्रतिनिधित्व करता है और किसी अन्य कंपनी को व्यवसाय प्रस्तुत करने से एक समझौते द्वारा प्रतिबंधित है उसे कहा जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन डी, कैप्टिव एजेंट कहा जाता है। देखिए एक बीमा एजेंट वह व्यक्ति होता है जो केवल एक बीमा कंपनी के साथ काम करता है और केवल एक कंपनी द्वारा वेतन या कमीशन के संयोजन के साथ भुगतान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोरी की चोरी और डकैती के खतरों के लिए संपत्ति के कवरेज को संदर्भित करने वाला शब्द क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, अपराध बीमा। देखिए अपराध बीमा यह एक बीमा है जो आपराधिक कृत्य जैसे डकैती, चोरी आदि से होने वाले नुकसान के जोखिम का प्रबंधन करता है और इसे निष्ठा बीमा के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बीमा एक जहाज या विमान और चिपकाई गई वस्तुओं के नुकसान के लिए एक कवरेज है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, हल बीमा। देखिए एक बीमा पॉलिसी जो जहाज की भौतिक अखंडता के लिए कवरेज प्रदान करती है उसे हल बीमा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रारंभिक प्रीमियम भुगतान के समायोजन के रूप में निर्धारित वास्तविक खोए हुए अनुभव के आधार पर बीमा पॉलिसी की लागत निर्धारित करने की प्रक्रिया को कहा जाता है।
राइट आंसर है ऑप्शन सी, पूर्वव्यापी रेटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वास्थ्य क्षेत्र में कवर की गई सेवा के लिए निर्धारित राशि को क्या कहते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन ए, कोपे। देखिए, स्वास्थ्य क्षेत्र में कवर की गई सेवा के लिए निर्धारित राशि को कोपे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शब्द को एक बीमा कंपनी द्वारा बनाए गए जोखिम की राशि के रूप में संदर्भित किया जाता है जिसका पुनर्बीमा नहीं किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, प्रतिधारक। देखिए, एक बीमा कंपनी द्वारा बनाए गए जोखिम की राशि जो पुनर्बीमा नहीं है जिसे प्रतिधारक के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीपीए का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर है option B, third party administrator. देखिए, टीपीए का फुल फॉर्म है थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर यानी तृतीय पक्ष प्रशासक। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक जोखिम जिस पर किसी को बीमा प्राप्त करना मुश्किल लगता है। राइट आंसर है ऑप्शन सी, बीमा योग्य जोखिम। देखिए, एक जोखिम जिस पर किसी को बीमा प्राप्त करना मुश्किल लगता है वह बीमा योग्य जोखिम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय बीमा अकादमी कहाँ स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, पुणे में। देखिए, राष्ट्रीय बीमा अकादमी यह पुणे महाराष्ट्र में स्थित है और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना 1980 में भारत सरकार के वित्त विभाग द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई एकल बीमा कंपनी जीवन और गैर जीवन बीमा दोनों पॉलिसियों की पेशकश करती है तो इसे क्या कहा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, समग्र बीमाकर्ता। देखिए, एक बीमा कंपनी जो जीवन और गैर जीवन बीमा दोनों योजनाएं प्रदान करती है उस कंपनी को समग्र बीमाकर्ता के रूप में संदर्भित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बीमा जो दीर्घकालिक देखभाल पॉलिसी का एक रूप है और एक नर्सिंग सुविधा में रहने वाले पॉलिसी धारक को कवर करता है उसे कहते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन डी, नर्सिंग होम बीमा कहा जाता है। सो फ्रेंड्स, यदि आपको यह वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.